बाद हम vocabulary के लिए आ रहे हैं और पूरी strategy के साथ आ रहे हैं आज का vocabulary सिर्फ vocabulary के साथ नहीं कराऊंगा मैं आज analogy या analogy जिस भी नाम से आप जानते हो उसके साथ मैं आपको vocabulary कराऊंगा जो कि बहुत sentence exam में या तो logical leasing में पूछा जाता है या आपको English में ही पूछा जाता है so एक बार सारे लोग आ जाए उसके साथ हम start करेंगे इस बीच बहुत सी ख़बरे हैं आपके लिए class 12 के marking का basis decide हो चुका हुआ है 40% आपके class 12 के internals बाकी चीज़ें जो है उसके pre-boot उसके basis पे 30% और 30% आपका 10th और 11th के mark से basis पे आपका जो valuation है वो किया जाएगा और शिप्रा गुरीवनिंग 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 गुरीवनिग दूसरी बड़ी खबर जो यह आ रही है कि C.U.C.T. के बारे में final confirmation इसी week में आजाएगा जब मैं final confirmation की बात कर रहा हूं तो लगबग तय है कि वो exam होना ही होना है final confirmation का मतलब कि वो exam होगा ही होगा तब हम C.U.C.T. की बात करते हैं आज के इस video में जो हम करने वाले आज के इस live में वो हम करने वाले है आनलोजी आनलोजी या एनलोगी और उसी के साथ हम करेंगे आपका live जो हम vocabulary करते हैं और उसे interestingly हम करेंगे गुरिवनिंग, गुर मीन, गुर मीथ, गुरिवनिंग युक्ता, दिनेश लोह हमस्य, ev Что करेंगे तरह के शच्रब पहले chs ए फ़रे इनलजी है कुछ जो के ल rais we are only LOL capacities ही वर वहीं से वटीए ही वाले रहीं वाले है हाई, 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 हाई?, So, जो first part है, on the first hand, जो हम करनेinging करने माले है, और उसके साथ पर हम उसके साथ व Gwen Biddly करेंगे, व Pragably D. के ऑनलोजी में ही Garyona सबस्क्राइप्ज गरेंगे दूसरी चीज़ कि आप यह लगभग टै माना जा रहा है कि आपका C.o.c.e.p.te और इसी वीक में 16 जो कल वीता हुआ जिन था उसी वक्त अपडेट आने वाला था, लेकिन अब 31 जुलाई को रिजल्ट के डेक्लेयर होने की डेट आ चुकी हुई है, तो गॉर्मेंट भी तयार है, क्लाइट के एक्जाम की डेट भी आ चुकी हुई है, आपको पता होगा, व ऐसे ही कुई final update आएगा, आप देखोगे live sessions के, YouTube के classes, number of classes, सबकुत बढ़ जाएगे, so अभी भी अगर आप सोच रहे हो, अच्छा, Simr, oh, I did not notice that, so अगर अभी भी आप सोच रहे हो, तो अगर अभी आप सोच रहे हो, तो लेट स्टार्ट, और जो लोग नए हो, प्रीज पर दनाई हुई है, वोगादरी के उपर हम दहिंदू की और एडिटोरियल्स भी लेकर के हम आने वाले हैं, एक चीज जो मैं आप से कहना चाहता हूँ, वो ये, कि अगर आप वोगादरी के उपर काम करना चाहते हो, तो वोगादरी unlimited है, उसके इसमें आप क्या करोगी, कि पर दे, एक प्टिकुलर टाइम डिसाइड करो जिस वक्त आपको वोगादरी करनी है, वो टाइम होता है आपके सोने से पहले, जो भी वोगादरी आपको करनी है, वो लिख के प्रक्टेस करो, कभी भी वोगादरी आप सिर्फ याद करोगे, कभी भी याद नहीं होगा, व Vocabulary हमेशा लिख के practice करो और लिख के practice करने का मतलब कि for say you have memorized 10 words उन 10 words को सोने से पहले लिख के याद कर लो और फिर मुझी repetition चलते रहो तो सोने से पहले अप याद करोगे तो आपको काफी help में लेगा So let's start with analogy और analogy के साथ हम आपका vocabulary करेंगे So we are starting analogy analogy और analogy के साथ ही आपकी vocabulary चलेगी कैसे analogy के question है for say अब मैंने कहा एक question दिया आपको ocean और इसके साथ option दिया saline आप इसमें चार options मिलेंगे ये reference text है आपका ये आपका एक reference text है इस reference text के basis पर आपको conclusion निकालना है that is honey honey sweet brook fresh heaven paradise c is to vast so ये आपके चार रिफ्रेंसेज हैं इन चार रिफ्रेंसेज की बेसिस पर आपको डिसाइड करना होगा करना क्या है analogy analogy similar हर exam में आता है English में भी आता है logical reasoning में भी आता है बोर इस ब्लडी आप जो quality है उसको improve करके 480 360 कर लो it will clear 480 360 कर लो जो बोर है वो clear हो जाएगा ठीक है so analogy क्या करना होता है यह logical reasoning का part है यह एक reference text है इस reference text का क्या करना पड़ेगा you have to find a relation you have to find a relation आपको relation identify करना है उस relation को यहाँ पर implement करना है यह जो relation है ocean saline इस relation को आपको यहाँ implement करना है ठीक है so जो लोग नए है प्रीज सब्सक्राइब जरूर कर लो और अगर बुला सकते हो तो अपने दोस्तों को बुला लो ठीक है so हमने यह reference text दिया क्या दिया यह ocean की spelling गलत है ocean reference text है saline अब थोड़ा conclusion निकालते हैं कि ocean क्या है एक समुत्र है आपको इसके meaning पता होने चाहिए इसलिए मैंने इसको vocabulary के section में रखा हुआ है ठीक है so आपको right option देना है कि right option क्या होगा so ocean क्या है saline है और एंग्लिष का पार्ट है कि mark my word मैं l Seiten करा रहा हूँ है यह लॉवजीकल लिज डिंग में ने तो आथा है और इंग्लिष में भी आता है फिक है अगर लॉजचल लिजडिंग में भी आता है तो English का ही section आता है, अलग से नहीं आता वो, Logical Leasing में भी English का section में ही बन के आता ही है, ठीक है, ध्यान से समझना है इस पात को, So, मैंने क्या कहा, ocean, water है, कैसा water है, saline water है, So, the next is, honey, sweet है, brook, fresh है, heaven, paradise है, sea है, vast है, Vast है, सबसे पहले, मैंने आपको पहले ही बताया हुआ है, कैसे करने का तरीखा, आप क्या करोगे, आप उसमें से eliminate कर दोगे, wrong options को सबसे पहले eliminate कर दो, Elimination सबसे दा required होता है, जब हम MCQ की बात करते हैं, So, इसमें C कैसा है, vast है, यह एक wrong option है, क्योंकि हमने ocean की बात की, So, ocean की vastness की बात नहीं कर रहे है, इस reference text के में, You have to find a relation, कि इसके बीच में, जो reference text है, और जो आपके answer text है, उनके बीच में, एक relation establish करना है, यह आपका reference text है, यह answer text है आपका, और answer text और reference text के बीच में, आपको relationship में identify करना है, यही सीखना है, गौर आप, यही करना है है, So, ocean क्या होता है, बड़ा है, saline है, honey क्या है, sweet है, Brook, हमने vocabulary कर रहे हैं, आपको पता होगा, हम vocabulary कर रहे हैं, आपका, जो heading देख क्या रहे है, that is something different, जो हम the hangman खेलते हैं, वो ऐसे खेलते हैं, वो कभी और खेलेंगे हम, hangman खेलते हैं, वो hangman भी खेलेंगे, यह अब तो पूरे time पर यही करना है, So, वो hangman दूश्री चीज है, यहाँ पर हमने analog ही कर रहे हैं, तो हमने क्या किया, Okay, small river, यह क्या है, एक fresh और small river है, So, जिस तरह से ocean कैसा होता है, saline होता है, ocean कैसा है, saline होता है, ocean का पानी कैसा होता है, saline यानि नमकीन, आपको इसकी meaning, इसलिए हमने उसको vocabulary के section में रखा हुआ, Ocean आफसा पानी खाया होगा, और रुक होगा फ्रेश होगा Ocean का वाटर सलाइन होगा, बुक का वाटर फ्रेश होगा So, right answer is, right answer is, Can anyone tell me what is the right answer? I am waiting for you answers, quickly, बहुत जल्दी से जवाब रना चाहिए And we know a few people who are new, subscribe, call your friends Not e, not e नहीं नहीं, the correct option is B, the correct option is B, the correct option is B, not A, मेरी बात को समझदा, ocean's water is saline, but the brook's water is fresh, honey sweet होती है, लेन honey कोई water तो नहीं है, ocean water है, nature कैसा similar का, ये भी ocean की बात कर रहा है, ये brook की बात कर रहा है, they are similar in nature, honey is something different, अगर यहाँ पे होता somewhere, chocolate is sweet, ये, let's say, कुछ और होता, like lemon is saline, तो आप honey sweet कर सकते थे, लेकिन यहाँ पे तो ocean है, इनका nature, दोनों के बीच में equal relationship होना चाहिए, अगर मैं कहूं, ये list A है, और list B है, ये reference text है, so list A से list B के बीच में, आपका जो relationship है, वो common established होना चाहिए, list A में वो कहता है, कि ocean है, और ये saline है, so list A में, जो brook होगा, उसका water कैसा होगा, और फ्रेश होगा, so vocabulary मैंने क्यूं दिया हुआ है, कि brook आपको पता होना चाहिए, कि what is brook, clear, clear everyone, बहुत मज़ा आने माला है फिर आज के lecture में, और एक बार और लोगों को बिलाओ, सारे लोगों को बिलाओ, और हमारे आपको पता ह यह confuse करेगा आपको, पहले ही मैंने अच्छा कुशन दे दिया आपको, यह फार एनिमल, यह reference text है आपका, यह reference text है आपका, इसमें बहुत सो लोगों को जवाब गलत भी लगेगा, आगे है, ते है, स्वेता स् ओ लूबन, प्सक्ण को खॉ यह बहुत अवाब, प्सक्राइब, और हमने वहर लोगों को खॉवत अवाब, अप्स्टाइब, उट यह वहरा, जवतों कोशने मुचे D we have height is to creature ओके गो गो, गो, गो लेट्स है वान मोर यह अलग टेक्स्ट है, एक और लेते हैं यहीं पर, यह सेकंड था इसको एक थर्ड कर देते हैं जब तक आप बताओगे मैं इसको डिस्कस कर लूँगा एजिंसी ओगनिजेशन यह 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 एजिंसी के बाद ओगनिजेशन लिखा हूँ मैं रब कर देता हूँ, शार आपको विजिबल लोगनिजेशन पिर बाद में कर लेंगे इसको, चौट पहले इसको डिस्कस कर लेता है, ठीक है बहुत से लोगों का जवाब आया हुआ है A और D A coat shirt इसमें देखना है अभी आपको कि क्या होगा fur is to animal, sweater is to human coat is to shirt, milk is to water hide is to creature सबसे पहले wrong options को eliminate कर लेते हैं इस reference text में हम देख लेते हैं कि fur जो है, वो कौन से animals को होता है जो थोड़े ठंडे जगह पर रहते हैं उन animals में fur होता है और वो उनको protect करता है हर चीज से protect करता है, जैसे आपने लेखा होगा जो पहाड़ों पर रहते हैं, polar bear जो होते हैं उनके fur होते हैं, तो वो उनको protect करता है जो ठंट रहती है इंचेविजों से इसको प्रोटेक्ट रता है आप कोट और शॉर्ट का तो ऑप्शन ही नहीं है भई यहां एक आपका जो A पार्ट है और B पार्ट है यह इसके बीच में डिरेक्टली रिलेशन है इनका कि यह इनका इंटिग्रिल बॉडी पार्ट में आता है या उनके प्रोटेक्शन के लिए काम आता है कोट और शॉर्ट में को रिलेशन नहीं है मिल्क और वाटर में को रिलेशन नहीं है आपका B और C तो एकदम गलत हो गया B और C गलत हो गया कुछ लोगों ने बोला है A, कुछ लोगों ने बोला है T घ्यान से समझना आप इस बात को हम जब फर की बात करते हैं तो फर जो एनिमल है क्या उसको पैदाईशी आता है या वो बाद में कहीं से पहन लेता है मुझे बताना आप जो फर है क्या उसको पैदाईशी होता है फर या वो कहीं से खरीद के पहनता है कैसे फर को कैसे देखते हो आप obviously फर जो होता है वो पैदाईशी होता है कट करोगे वो naturally फिर आ जाएगा लेकिन जो हम स्वेटर की बात करते है स्वेटर क्या natural है नहीं आप उसको क्या करोगे फर भी प्रोटेक्ट करता है फर प्रोटेक्ट करता है एनिमल को ठंड से प्रोटेक्ट करता है या बहुत से चीजों से प्रोटेक्ट करता है लेकिन स्वेटर सर्फ हमें सर्दियों में प्रोटेक्ट करता है किसी चीज से यहाँ पे जो right option है वो D है यहाँ जो hide और creature है कि creature जो लोग होते हैं जो इनसान है वो hide करते हैं इस hide को आप skin के तौर से ले सकते हो जिस तरह से fur animals को hide करता है उसी तरह से creature भी hide होता है through skin इस तरह से आप relationship यहाँ पे establish कर सकते हो और यह चुकी natural है यह natural नहीं था लेकिन hide जो होगा उस case में natural होगा so हमने eliminate कर दिया B.O.C. को right option is D clear yes yes Raveena ask me हाँ और क्या sweater also protects human but sweater is not natural sweater is not by birth but hide that is something skin is by birth so the right option would be hide hide to protect creature this would be the option okay मैं फिर से बता देता हूँ आपको हमने कहा एक option था आपके पास fur is to animal so fur क्या करता है by birth एक protection होता है animal के लिए वो एक different environment पे different चीजों से उसको protect करता है तो हमने पहले eliminate कर दिया two options हमने coat shirt को और milk water को eliminate कर दिया कि the two are completely a wrong option now थोड़ा confusion होता है अकसर लगेगा कि sweater is to human is the right option but the thing is to sweater एक by birth नहीं आता है कि natural protection नहीं है human के लिए but when I say hide is to creature so जितने भी creature है उनके body पे एक skin होता है that protects them from all kinds of wither so that is kind of skin that is called hide and that is for creature ठीक है हाँ हाँ absolutely रवीन आप फिल कर सकते हो now moving ahead कोई problem नहीं है अभी form निकला नहीं है बेलिट का लिकिन जब बेलिट का form आएगा तो आप उसको naturally भर सकते हो no problem with that okay so now some easy questions now agency is to organization father is to mother options are father is to mother colleague is to associate light is to sleep अबे आपिक सकते हीओ लिक्टिस्चशगीत helpful 挺 उसीचफ़पव़़वक्टिस्चербफ़वपववव प्हτιत्चबव़ववववववववववववववववववववववववववववववववववव sou masa यहां पर हमने skin की तरह से लिए है, yes correct वोई फ्रीज तो वर्स टेश टेबल मस्ट्रीज तो अनिग्मा यहां प्रीज तो अनिग्मा दी, stories to morale okay, now see first आपका यह reference text हो गया यह आपका reference text हो गया, so what will be the answer reference text हो गया आपके पस डेली में है रवीना, आप हमारा इंस्ट्यूशन डेली में है आपको चैनल के जो डेटेल पेज में जाओगे, आपको सब कुछ मिल जाएगा वहाँ पर ओके, so for this is agency is to organization, father is to mother, colleague is to associate, knight is to sleep so, क्या है जवाब इसका, इस वाले पार्ट को पहले कर रहे हैं, इसका जवाब अभी मत देना, इसका जवाब पहले देदो so, we have answer B, I guess, B, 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 B नहीं, गौरव, वो बिल्कुल इसके लिए तो आप छोड़ दो, पहले इसको try करते हैं, क्या है? B is also wrong part, antonym नहीं है, और infant और child भी अलग अलग चीज़े होती है, infant बिल्कुल जो toddler है, बिल्कुल छोटा बच्चा है, child उसके समें थोड़ा बड़ा हो जाता है, so right answer is, colleague is to associate, B is correct answer for this, colleague is to associate, अब हम इसको देख लेते हैं, poetry और verse, so दोनों similar है, verse जो है, poetry का ही पार्ट है, verse poetry का पार्ट है, लेकिन क्या table और chair का पार्ट है, no, क्या Shakespeare drama का पार्ट है, दोनों अलग अलग चीज़े हैं, drama लेखते थे, Shakespeare और story का moral होता है, so right answer is, mystery और enigma, ये दोनों चीज़ें similar हैं, यानि verse को आप poetry भी कह सकते हो, clear, clear, दोनों में ही भी है, दोनों में ही भी है, Pryansha, आप ये महिंदर से पूछ लो, आप उनको message करते हो, बता देगा, good evening, so the right option is, I am telling you, B, mystery is to enigma, और colleague is to associate, आप थोड़े अच्छे questions करते हैं, अब थोड़े अच्छे questions करते हैं, जो challenging होगा आपके लिए, ये तो खेर बहुत easy था, जो आसानी से कर लिया आप में, थोड़े अच्छे questions करते हैं, थोड़े अच्छे questions करेंगे, तब मज़ा रएगा, ऐसे मज़ा नहीं आएगा अपको, और ये टेस्ट कर लेते हैं, और ये थोड़े अच्छे questions कर लेते हैं, और ये भी थोड़े सा easy questions है, I won't say कि this is really difficult, डिफरेंट, रेडियो इस्टु मार्खोनी, रेफेरेंस टेक्स्ट है, एमें आपका होगय है, तो मुसीम, तो आपक्स, बाले, बाले तो दांस, टेलेफोन इस्टु बेल, ग्रावा इस्टु शोड़े, इसका दूशेरा पार्ट देख लो अब, फिर यहां confused होगे आप लोग, CELL लोगे वारे सोफ सकॉबसों, ĐRUG लोगे वारे स्कॉबस, Shizofrenia, कि लिढ खोनान्स का ए्राई कर औ्यॉर्ट शॉर्मे अर्थि का जिए का जडेस आद झाला से और अर्दागिए आंस समय आदेस अजिए का लिए सु के अविए यह रेज़ नहीं तो पॉक्षिज़ नहीं रेडियो किसने ढूड़ा था किसने इन्वें किया था मालकोनी ने सो मुजियम में रखा जाता है आटिफाक्स वोट इस आटिफाक्स आटिफाक्स किया होता है जो मुजियम में चीजें रखी जाती है जो चीजें मुजियम में रखी जाती है that is called आटिफाक्स so museum artifact हो गया ballet और dance एक form है लेकन telephone का invention किया था bell ने so that is correct this would be the correct option but this is tricky but this is tricky go and find the answer I'll wait go do it this is tricky I'll wait C go ahead Princey ने D बोला हुआ न Gaurav ने air oxygen logic समझना है मैं बार बार के रहा हूँ logic समझना है बिना logic के आपको option समझ में नहीं आएगा ठीक है chromosome cell का एक part है agree to that then ailment और drug दोनों अलग-अलग चीज़े हैं हमने eliminate कर दिया schizofrenia is the condition of a brain schizofrenia एक बिमारी है which is condition of a brain wrong option ठीक है अब यहां दोनों में confusion है कि क्या है ठीक है nucleus is part of atom not a molecule जब दो atom मिलते हैं hydrogen का एक atom मिलता है और hydrogen का एक atom मिलता है so हमें एक molecule मिल जाता है H2 के तौर पर ठीक है but oxygen is directly क्या है constant है air का so this will also be a wrong option nucleus की जगा अगर atom होता that would have been an appropriate answer but here यह molecule की बात कर रहा है molecule nucleus form नहीं करता atom के बीच में जब वो proton होता है electron होगा neutron होगा positron होगा और वो बड़ी डीप में चीजें चली जाती है उसमें जब यह division होता है so यह nucleus part होता है atom का not of molecule जैसे hydrogen का एक atom ले लिया एक atom हमने ले लिया एक unit hydrogen का ले ले लिया एक unit ले ले लिया hydrogen का so वो molecule बन गया आपका H2 so the right answer is oxygen क्या हो गया एक constituent है एर का और chromosome क्या है constituent है cell का clear any doubt any doubt anything to ask कुछ पूछना है कुछ पूछना है आप लोगों को good so now the real questions would come और हम जादा कुछन लेंगे नहीं आज के इस class में five or six questions और लेंगे that will be end of the class और इसी के साथ vocabulary उसी में कर लेंगे so the next question is computer is to RAM computer is to RAM book is to peace cloud is to rain table table cloth or parable is to poem and the next is cabin is to caboose and captain is to chef room is to kitchen school is to college school is to college hospital is to hospice hospital is to hospice hospital is to hospice τι गो साथ気 प्रीव्स भी पूल and आवे और इक जह भी ढोल believe both lot of the नहीं होना नहीं हो गारोwhich दो सकता है दिए रिट नहीं सकते होगा तो चलेगा नहीं पार मेन क्लावड हो सकता है आ एक है बारो लॉटेबल के भी ना हो सकता है, so you got that concept here, that is A is correct option, here cabin, caboose, captain, chef, room, kitchen school, college, hospital, hospice what will be the right option what will be the right option इस वाले केस में, cabin औ कबूज वाले में देखो, कबूज क्या होता है जो ship होती है जो आपका ship होता है, जो ship में kitchen होती है जो ship में kitchen होती है उसको हम बोलते है कबूज kitchen in ship ठीक और उस यो room होता है ship में room in ship is cabin so room is to kitchen अब इसमें ये गरत option है that is the right option school college को भी option नहीं है hospital and what is hospice इसको बोलते है धरमशाला जहां where terminally ill people are kept it's called hospice take my word mark my word we are terminally ill जो बहुत बीमार होते है उनको जहां रखा जाता है that is called hospice check it so right answer is room is to kitchen caboose क्या है एक ship में kitchen है और cabin उसका room है उसी तरह से room is to kitchen we would be the right option any doubt any doubt let's have three more question for the day then we'll wind it up इसी के साथ बहुत से नए वोकाबलरी भी मिल गए होंगे आपको इसलिए मैंने पिक किया हुआ था so we have now now pistol is to trigger या सान है कर लोगे Sबसित्स जे फिवाँ की काथ दो sबस्ट्स वा थार्यर्थ sव स्व फिर कूपर्द रोगे शुलिए C Motor is to switch और D है Rifle is to soldier दूसरा है Cadaver is to corpse Cadaver Exodus is to flight Stick is to timber Death is to life Word is to sentence Go ahead Yes correct Correct Gaurav Gaurav is correct in this part So A is the right answer किते लों का और सही जवाब है So so far only Gaurav is correct ध्यान जे देखना Sword जिसमें रखा जाता है उसको बोलते है Scabard जिसको हम शीथ भी बोलते है Hindi में बोलतो म्यान एक म्यान में दो तलवारे नहीं रहती That is called म्यान या शीथ दोनों बोलते हो Scabard बोलते हो Sword जहां रखा जाता है तलवार जिसमें रखी जाती है जिसमें एक म्यान में दो तलवारे नहीं रहती उसको आप शीथ भी बोलते हो Scabard भी बोलते हो Gun जहां रखा जाता है उसको बोलते है holster Gun का जो holder होता है Holder of gun उसको बोलते है holster ठीक है, राइफल सोलजर के पास रहती है, लेकिन ट्रिगर से पिस्टल चलता है, और स्विच से मोटर चलता है, एक ही करेक्ट आंसर है, स्कैबर्ड में स्वार्ड रखा जाता है, बोल्चर में गन रखा जाता है, सोलजर के पास राइफल होता है, है, so reference text से, जो text आपको मिल रहा है, that is, switch is to motor, so right answer is, C, switch is to motor, right answer is, switch is to motor, C is correct option, okay, look at this one, cadaver का मतलब क्या होता Lash, dead body, dead body, corpse, name, rest, after this, we have just one word, relationship find करने की कोशिश करो, क्या relationship है, relationship अगर समझ गया है, तो फिर आसान है, relationship find करने की कोशिश करो, क्या relationship है, भ्यान से समझना, cadaver और corpse, दोनों क्या है, synonym है, ये दोनों क्या है, synonym है, इसका मतलब कि आपको synonym ढूणना है, death life, wrong है, sentence और word कभी भी उसेम नहीं है, टिम्बर और stick भी सेम नहीं है, और exodus और flight सेम होते हैं, क्योंकि flight का मतलब भी एक जगा से दुशे जगा जाना, और exodus का मतलब भी एक जगा से दुशे जगा जाना, so flight और exodus सेम होजाएंगे, बाकी सारे अलग है, so right answer is, कौन सा वाला है कौन सा वाला इंबरान कहारो ये वाला ये वाला डिस और डिस केडेवर वाला ना, केडेवर वाला I guess इसमें आपको समझ में नहीं आ रहा होगा सो इसको मैं फिर से बता रहा हूँ ये दोनों सिनॉनिम है, समझ में आ गया आपको cadiver or corpse यह दोनों synonym है, दोनों का मतलब dead body होता है ठीक, death or life synonym नहीं है, यह समझ में आ गया synonym नहीं है, stick or timber synonym नहीं है, समझ में आ गया अब हमारे बास 4 options है, 4 में से कोई एक ही select करना है, अस तो नहीं की छोड़ के आ जाओगे आप, select एक करना पड़ेगा आपको, so आपके पास पता है कि word or sentence के synonym है no, क्या life or death synonym है no, क्या timber or stick synonym है, नहीं timber लकडी का कोई, timber का मतलब बहुत बड़ा, अगर कोई log हो लकडी का, वो भी timber है और stick तो छोटा होता है stick की तो हम जानते हैं कि बहुत हलका होगा, लेकर हम गुमा सकते हैं और exodus का मतलब होता है, एक जगह से दूसरी जगह जाना, जब कोई बहुत ग्रुप में पांच ये साथ लोग, आठ लोग exodus कर जाते हैं, एक जगह से दूसरी जगह चले जाते हैं छोड करके, जैसे सीरिया में क्या हुआ, जो जो मुस्लिम्स है वो कहीं exodus कर गए, जो क्या होगा, जब मॉब में पूरी मॉब पूरी की पूरी भीड कहीं exodus कर जाती है एक जगह से दूसरी जगह चले जाते हैं तो फ्लाइट भी तो वही है कि बहुत से लोग एक जगह से दूसरी जगह चले जाते हैं सो आपको समझ में आ गया होगा अब समझ में आ गया, कि exodus जो है वो फ्लाइट का ही पार्ट है, क्लियर है क्लियर है रिहान यस, फिर्स्ट उप्शन इस करेक्ट अब ए क्लियर है फिस्ट पिस्ट पिस्ट निए और इ मरान आगस्ट आउ इस्ट पिस्ट पिस्ट आप्षट व्यूफ पिकार्ट पिस्ट फिवल्किंट सोभ्पिन अब ट्रॉब्स स्कैबर्ड होता है जहां पर तलवार जहां तलवार रखी जाते है न म्यान उसको बोलते हैं एक म्यान में दो तलवारें वाला उसको बोलते हैं नेक्स्ट क्विस्टिन यह आपका टिपिकल वोकाबलरी टेस्ट करेगा और कुछ नहीं टेस्ट करेगा कुछส प्रॉपन करें उल मैं, क्योंती रिद्ट। करेंगी करके बालों जी एते शो भालों नहीं हिएगा प्रॉणेगाonce। झाल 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 गो आएड गो आएड जो लोग नए हैं सब्सक्राइब जरूर कर लेना और लाइक कर लेना वीडियो को लास्ट कुश्चन है ये आज के दिन का बहुत से वो क्याडरी भी से सीख ली है आपने ये तो कोई जवाबी नहीं आ रहा कहां चले गए दी लिटी गन्फ्यूस्ट चलो ठीक है डी ठीक है ठीक है डिफिकल्ट तो है ये रेस्ट रेस्ट क्विकली लास्ट कुश्चन है इसके बाद आपको फारी कर दूंगा मैं बेहोश हो गए सब हाँ बेहोश तो हो गए मुझे नग रहा है बेहोश हो गए येस कुछ चीजें तो आप लोगों ने एकदम पकड़ी है टीचर्स के, question of the day so question of the day मैंने last के लिए रखा हुआ था exactly this is this, Gaurav is correct this is question of the day yes it's difficult और बेहोश भी हो गए और जिस्थे इसको question को कर लिया वो दिल जीत लेगा दिल जीत लोगे क्या जल्दी जल्दी जवाब दो मैंने रखाल से कुछ लोग तो गए होंगे Google पे meaning search करने mundane, netrial, parsimonious, elemental, candid, inert, prosaic ingenious, palpable, intractable मैंने रखाल से जाएंगे पहले Google पे search करेंगे कि एक वर्ड फिर ढूल के आएंगे relationship establish करेंगे उसमें 10 मिनिट लग जाएगा मैं हूना उसके लिए क्यों परिशान हो रहा हूं हाँ मुझे भी बिल्कुल ठीक कह रहा हूँ सभी लोग इसलिए यहां लोग कम हुए है जाए लोग गये गूगल पे search करके फिर आएंगे फिर बताएंगे मुझे क्या सभी जवाब रहा हूँ चलो पहले meaning लेख लेते हैं mundane का मतलब होता है समझना इस बात को दो तरग का life होता है life में we have matter then we have spirit कुछ लोग होते हैं जो materialistic life जीते हैं कुछ लोग spiritualistic life जीते हैं so एक materialistic life जो सिर्फ they believe in possession of cars, jewelry, gold, cash, valuables so they believe in that that is called mundane life sansaric life they have they marry, they have children so they believe in materials की हम चीज़ों को घठा करते जाहूं मैं एक करोन, दो करोन, चार करोन के balance sheet में जीरूस बढ़ते जाएंगे they believe that now they have 1CR, 10CR so 100CR so they believe in that, so that is called mundane life, इसको हिंदिये बोलते हैं sansaric जिंदगी but on the other hand some people are there, they believe in spirits they believe the happiness is the extreme goal of life, so they directly connect with God or they believe in good deeds, that is called ether, the word is ether ether से लेलो ethereal बनता है, that is aerial, इसका मतलब भी होता है aerial, यानि आकाशी आकाशी का मतलब जो सिधे गौड से connect करे that is को एक इसके और meaning होता है extremely delicate और इसको एक वर और बोलते है perfect, so extremely delicate which is completely perfect is called ethereal so mundane एक्सानसारिक हो गया, यह aerial connect करता है, God से connect करता है aerial वर्ड भी होता है aerial जो आकाशी जो connect करता है use of word meaning है इसका extremely delicate or perfect is called ethereal अब हम इसके उपर जाते है, parsimonious आपने search कर लिया होगा conduce okay elemental छोड़ दो elemental से कोई मतलब नहीं है जो जिसको हम इसको भी इससे connect कर सकते हो आप इससी इसको इससे connect कर सकते हो कि जो एक जिंदगी जीता है जो चीजों को थोड़ा Godly connect कर पाता है that is called elemental okay, candid मतलब होता है सच्चा, सत्य, candid photograph देख्यों कि candid का मतलब यह होता है inert का मतलब inert gases देखोगा आपने neon, octane, helium जो होता है inactive इसका मतलब होता है inactive फिर pros एक word बनता है pros से pros यानि literature देखना कितना deep लिया होगा pros एक का मतलब होता है जिसके में कहीं कोई beautification नहो not beautiful not beautiful जो बिलकुँ नीरस हो जिसमें कोई चमक नहो अब pros के opposite क्या होता है poetry poetry में क्या होते है I mean literary devices so prosaic का मतलब क्या हो जाएगा not beautiful जो प्रोस हो जो नीरस हो जिसके अंदर कोई बहुत चमक नहो ठीक है yes like sand किसीने कुछ बोला हुआ mundane means boring yes correct mundane means boring जो सांसारिक जिंदगी जिए उसको mundane बोलते है अपने गूगल पर search कर लिया होगा लिखने इसका मतलब हो हो जो सांसारिक जिंदगी जिए that is called mundane life so prosaic का मतलब हो जो नीरस है not beautiful है pros हो गया ingenious का मतलब clever and we have pulpable which is tangible आसानी से जो दिखाई दे जाया that is called tangible और intractable का मतलब होता है rude घटिया आदमी rude नीच hideous का मतलब होता है infractable so अगर आप अब relations establish करते हैं यह क्या है दोनों के बीच में यह antonym है यह दोनों क्या है mundane जुसने का बोरिंग और ethrial यानी extremely delicate or perfect so दोनों के बीच में कैसा relationship है एक antonym relationship है parsimonious और elemental दोनों के बीच में कुई relationship established नहीं होगा somehow similar relationship है candid और inert के बीच में कुई relationship established नहीं होगा कि यह inactive है and candid एक status है बंदे का he is a candid that is candid होता है लेकिन जब मैं prosaic की बात करता हूँ तो थोड़ा बहुत relationship मुझे यहां से मेल रहा है pulpable क्या होगा tangible हो गया intractable niche हो गया जो दोनों के बीच में relationship नहीं आ रहा है सिर्फ यह पार्ट है prosaic जो कि dull होगा not beautiful which you can say dull नीरस हो dull और ingenious यानी clever हो जाएगा सो यह पार्ट है जो थोड़ा बहुत यह एक हो गया dull सुष्ट धीला और यह हो गया ingenious इसको clever कहते है ठीक है so only c option would be correct मेरे खाल से किसी का सही नहीं हो गया yes ascetic like sand correct is ascetic people ascetic word होता है ascetic उनके लिए होता है मैं just missing that word ascetic के साथ एक word आता है संत की तरह से जिंदगी जीते है स्ट्रिक रूटिनल लाइफ होता है discipline hardly discipline life जेते है there is a word for that I am just missing that that is called ascetic life so ascetic people होता है मैं उसका word याद नहीं आ रहा है उसके लिए term इस्तिमाल करते है जो ascetic life होता है so समझ में आ गया mundane is boring sansaric जो फिजिकल लाइफ में विलीव करते है ethereal is aerial extremely delicate perfect ठीक है parsimonious can juice कोई option fit नहीं बैटता है only C would be correct option and this is the question of the day okay so anything to ask और बार बार मैं कह रहा हूँ कि बहुत सी वीडियोस में और अलड़ी वो बनाई हुई है अगर आप देखना चाहते हो तो रात में सोते वक्त जाके एक बार चेक कर सकते हो उन वीडियोस को और YouTube speed को बढ़ा करके आप उसको 2.01 जो normal के बजाए उसको 2.0 पर रखके उसको देख सकते हो और बहुत अलदी C.U.C.T. का बेटा जाएगा अच्छा रायंक लेकर के आओ और अगर अपने दोस्त हैं आपके होंगे ही रिलेटिपस हैं आपको सो उनको प्लीज रिफर देम to the classes. Okay, anything to ask or should I leave the session? कुछ पूछना है आपको or should I end the session? Anything to ask? Yes, इसमें हम कुछ और भी लेकर के आएंगे बहुत ही चीज़े हैं जो लेकर के आना है जो हमने होल्ड की हुई है कि exam announcement होने के बाद आता है analogy बहुत बढ़ी है analogy करना है हमने sentence rearrangement करने है para jumble करना है para completion करना है close test करना है बहुत ही चीज़े हैं analogy का भी यह part one है आप para jumble के four section होते है four parts होते है para jumble के analogy का यह part one है analogy के different parts होते है जो करते हैं आप analogy का type one है type two भी किया जाता है analogy का type two ज्यादा मुश्किल होता यह easy है यह जो भी आज आपने किया यह easy है जो analogy का type two करो that is difficult thank you so much thank you Anshul thank you so much thanks a lot so should I leave now thank you bye bye take care थोड़ा पढ़ो यार पढ़ो अच्छा राइंक लेकर क्या हो हमें भी अच्छा लगे और अपने दोस्तों को रिफर करो thank you so much bye bye I'm leaving now मैंने कल ही मैं आपको बदा दूँ इतने लोग हैं कल ही मैंने vaccination लगवाई है मतलब कल रात से ऐसी हालत है कि पूछो मतलब कि लेफ थैंड ना ऐसे ऐसे नहीं हो रहा तो अभी तो आपके सामने हो रहा यहां से लेकर यहां तक बड़ा दर्द है बुखार भी है और मैंने कहा कि क्या ही शुट्टी कीजा है यह जो लोग जानते हैं मुझे वो जानते हैं कि मैं कभी यूजिली एगर कोई बहुत अरजेंट ना हो तो मैं चुट्टी नहीं करता रिगुलर आता हूँ आप भी महनत करो हमी महनत करने का मौका दो I'm leaving now, thank you so much, bye bye, take care